नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल मी Saheli पर। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ गेहूं के आटे के नाश्ता की रेसिपी। फ्रेंड्स, बहुत ही यूजफुल वीडियो है। नाश्ता बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी बनके तैयार होगा। तो यहाँ पर मैं ली हूँ एक कप गेहूँ का आटा और इसे बहुत अच्छे से हमें छान के लेना है क्योंकि बरसात का मौसम है, ऐसे भी आटा को छान के लीजिए अच्छा रहता है। एक आध जो गेहूं का कन यदि इसमें रह गया, दाना रह गया तो वो छन के निकल जाएगा। तो एक कप और एक कप छोटे वाले कप से यानी डेढ़ कप यहाँ पर मैं गेहूं का आटा ली हूँ और इसे अच्छे से छान के लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आटा को बहुत अच्छे से छान ली हूँ। अब इसमें से हमें क्या करना है, इसमें डालना है हमें दो चम्मच के करीब सूजी। जो घर में नॉर्मल चम्मच होता है हम लोगों के पास, उसी चम्मच से इसमें दो चम्मच सूजी डाल देती हूँ, जिससे हमारा नाश्ता एकदम खस्ता बनेगा। और अच्छे से इसे एक बार मिक्स कर लेना है। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। फ्रेंड्स, चैनल पर पहली बार आए हैं, हमारी बनाई हुई रेसिपी आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। अब इसमें से हमें दो से तीन चम्मच आटे को अलग निकाल लेना है, यानी कि जितना छोटा वाला कप से आटा डाली इसमें उतना के हिसाब से इसे अलग कर लेती हूँ। देखिए अब इसमें एक कप हमारा आटा बच चुका है। आप किसी भी कप या कटोरी से आटा को नाप के लीजिएगा, तब आपको सुविधा होगा इस नाश्ते को बनाने में। तो चलिए फ्रेंड्स, अब इसमें डाला जाए कुछ हल्का सा मसाला। तो सबसे पहले स्वाद के अनुसार इसमें नमक डालना है। और इस नाश्ते को आप चाहें, आपके बच्चे स्कूल जाने वाले हैं तो आप रात में ही सारा चीज़ को अच्छे से करके रख लें और सुबह में गर्मा गर्म नाश्ता बना के झटपट से दे सकते हैं। अब इसमें बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती, ग्रेट किया हुआ अदरक और थोड़ा सा इसमें डाली हूँ लाल मिर्ची हल्का सा और थोड़ा हल्दी पाउडर। इसमें कोई नूडल्स नूडल्स मसाला भी आप डाल सकते हैं। थोड़ा अजवाइन डाली हूँ। और ये देखिए, ये कश्मीरी लाल मिर्ची है, इससे बहुत ही हमारे नाश्ते में सुंदर सा कलर आएगा और ये बहुत ज़्यादा तीखा भी नहीं होता। आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मसाला इसमें क्या डालना है क्या नहीं डालना है आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा या जो मसाला पसंद नहीं है उसे आप हटा सकते हैं। अब इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए इसका एक गाढ़ा सा हमें घोल तैयार करना है। बहुत ज़्यादा इसे पतला नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा इसे गाढ़ा भी नहीं रखना। मैं आपको बताती हूँ, थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के इसे घोलना है। और गेहूं के आटे का नाश्ता है तो ये बहुत ज़्यादा हेल्दी है। बस घर में पड़े कुछ सामानों से ही आप बना के रेडी कर सकते हैं। और इस नाश्ता का जो टेस्ट है, बच्चे बड़े सभी कोई को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और आपको ज़्यादा कुछ खोजने का भी ज़रूरत नहीं है, कुछ अलग सा नाश्ता भी आप बना पाएंगे।
तो देखिए घोल हमारा तैयार हो चुका है। अब इसमें बाद में चिली फ्लेक्स यूज करूँगी, पहले नहीं डाल रही हूँ। थोड़ा सा और इसमें धनिया पत्ती कट करके डालिए। धनिया पत्ती, करी पत्ता या पुदीना का पत्ता आप कुछ भी डाल सकते हैं। थोड़ा ग्रीन ग्रीन सा रहना चाहिए जिससे कि आपका नाश्ता देखने में बहुत ही सुंदर लगे। अब यहाँ पर ली हूँ दो आलू। आलू कच्चा है, इसे पहले से छील के पानी में डाल के रखी थी जिससे इसका कलर चेंज ना हो। अब आलू को कद्दूकस कर लेना है, तो एकदम बारीक वाले से नहीं करना है, थोड़ा हल्का सा मोटा वाला जो जाली होता है उससे ही कद्दूकस करना है। तो इसी तरीके से दोनों आलू, यानी एक कप आटा के लिए दो आलू का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहे तो तीन आलू भी डाल सकते हैं, लेकिन दो आलू डालिएगा तो सही होगा। देखिए कुछ इस तरीके से आलू का लच्छा निकालना है हमें। अब इसे भी डाल देती हूँ पानी में। आलू हमारा अच्छे से घिस कद्दूकस हो चुका है। अब एक बार इसे साफ पानी से हमें धो के और साफ़ कर लेना है। देखिए इसका पानी कितना गंदा है, इसमें स्टार्च है आलू का, तो इसे हटा देती हूँ और वापस से साफ पानी में आलू को डुबा के ही रखना है जिससे कि ये काला ना पड़े। फ्रेंड्स, आपको मीठे की रेसिपी चाहिए होगा, जैसे रक्षाबंधन में आप मिठाई बनाना चाहते हैं बिना गैस जलाए हुए, गैस जलाने जला के भी जैसे आप मिठाई का रेसिपी चाहते हैं तो कमेंट कीजिएगा, मैं वीडियो का लिंक आपको दो, दे दूँगी। जो भी मिठाई मैं बना के डाली हुई हूँ, यदि आपको अच्छा लगेगा तो आप भी ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अब इसमें डाल देती हूँ चिली फ्लेक्स। तो इसे थोड़ा मोटा मोटा कट करके ली हूँ जिससे कि नाश्ते के ऊपर जो ये रहेगा तो देखने में अच्छा लगेगा। इसके लिए आप इसमें एक चम्मच तेल डाल सकते हैं। यदि आप मिर्ची डालना नहीं चाहते हैं तो आप एक चम्मच सफ़ेद वाला तेल डाल दें। अब यहाँ पर चढ़ा ली हूँ पैन को चूल्हे पर और इसमें डाल दी हूँ एक चम्मच के करीब तेल। तेल गरम हो चुका है, इसमें डालना है आधा छोटा चम्मच जीरा और जीरा को हल्का सा पकने देना है, चटकने देना है हल्का सा, जिससे इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। अब डाल देना है थोड़ा सा कटा हुआ लहसुन। आप लहसुन प्याज डालना चाहते हैं तो ही डालिएगा, नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसके बिना भी नाश्ता को बना सकते हैं। साथ ही मैं एक प्याज को एकदम बारीक कट करके डाल दी हूँ। अब सारे चीज़ को एक बार अच्छे से चला देना है। गैस के आंच को कम रखना है क्योंकि इसका कलर हमें चेंज नहीं करना है, बस हल्का सा भूनिए जिससे इसका हल्का सा कच्चापन निकल जाए। अब इसमें एक पिंच डाली हूँ हल्दी, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्ची, ये पाव भाजी मसाला और सारे चीज़ को अच्छे से मिक्स कर देना है। अब इसमें डालना है हमें पानी।
जिस कप से आटा को नाप के ली हूँ फ्रेंड्स, उसी कप से हमें एक कप पानी डालना है। एक कप हमारा आटा था और थोड़ा सा और आटा ली थी, तो थोड़ा सा जो आटा ली थी उसे तो बाहर निकाल ली हूँ, लेकिन और इसमें थोड़ा सा पानी हमें डालना होगा। यानी एक कप और थोड़ा सा पानी इसमें डाल दी हूँ, क्योंकि इससे जो इसमें जो आलू पड़ेगा उसके हिस्सा का पानी थोड़ा आप अलग से ज़रूर डालें और एक कप आटा में आपको एक ही कप पानी का ज़रूरत पड़ सकता है। अब इसमें डाल देती हूँ कद्दूकस किया हुआ अदरक। अदरक को पहले से भूनना नहीं है, इससे इसका ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आता है। साथ ही में थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया पत्ती। अब इस इसमें डाल देती हूँ स्वाद के अनुसार नमक, क्योंकि नमक अभी तक इसमें गया नहीं है नाश्ता में। हल्का सा पानी में उबाल आने तक इसे छोड़ना है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब अच्छे से मिक्स कर देती हूँ और दो मिनट इंतज़ार कीजिए। अब देखिए पानी हल्का सा गर्म हो चुका है, तो आलू को पानी से अच्छे से गाड़ के निकालिएगा, यानी इसमें अलग का पानी ज़रा सा भी नहीं जाए, नहीं तो हो सकता है कि आपका नाश्ता जो है चिपचिपा बन जाएगा। तो अच्छे से पानी से पानी को निचोड़ लीजिएगा आलू में से, उसके बाद आपको इसमें डालना है और आलू डालने के बाद तीन से चार मिनट तक इसे पकाना है। आलू को बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है। एक आलू आप हल्का सा टच करके देख लेंगे, आपको लगे कि हाँ ये पक चुका है, बस इतना ही पकाना है। हल्का सा क्रंची ही रहे आलू, जैसे कि आलू का चिप्स हम लोग पकाते हैं ना, बिल्कुल उतना ही पकाना है। अब इसमें डाल देना है हमें सारे आटे को। एक बार ही इस तरीके से डालिए और आराम से गैस के आंच को एकदम लो कर दीजिए और आराम से पानी के साथ हमें आटे को मिक्स कर लेना है। पानी इसमें ना ही ज़्यादा होगा ना ही कम होगा। इस आटा जो आप डाले हैं बिल्कुल आटा सही से पक जाएगा पानी के साथ। तो चलिए इसी तरीके से मिक्स करके अच्छे से मिक्स कर ल, जब ये मिक्स हो जाएगा तब आप गैस को बंद कर दीजिएगा। अभी आटा को निकाल ली हूँ दूसरे बर्तन में, जिससे कि ये थोड़ा ठंडा हो जाए और इसे आप हाथ से टच कर सके। हाथ में थोड़ा तेल लगा के चिकना कर लेना है। उसके बाद आटा को हल्का सा मसल के इसे चिकना करना है। नाश्ता एक बार आप ज़रूर बना के देखिएगा फ्रेंड्स, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। अब थोड़ा सा का इसमें ले ली हूँ पोर्शन और इसे बॉल्स के जैसे हमें गोल कर लेना है। इसका साइज आप और भी बड़ा बड़ा रख सकते हैं, लेकिन छोटा छोटा नाश्ता बनाने में भी अच्छा लगता है। देखिए अब बीच में थोड़ा सा इस तरीके से हमें इसमें होल कर देने हैं।
तो बहुत चिकना चिकना सा इसी तरीके से आपको बना के तैयार करना है। देखिए, सारे नाश्ते को बना के और तैयार कर लेती हूँ इसी तरीके से। बहुत ही अच्छा, ये एक तो देखने में बहुत अच्छा लगेगा, बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है और बनाना भी एकदम आसान है। सिर्फ गेहूं के आटे और दो आलू से आपका नाश्ता बनके तैयार हो जाएगा, वो भी पूरा परिवार के लिए। चिकना कर ले बीच में अच्छे से। तो चलिए फ्रेंड्स, सारे नाश्ते को बना के दिखाती हूँ। देखिए, इतना सारा नाश्ता हमारा बनके तैयार हुआ है मात्र एक कप गेहूं के आटे से। अब बनाने का तरीका बता देती हूँ। ये जो घोल ली हूँ, घोल के घोल में हमें डिप करना है इस नाश्ते को उठा के इस तरीके से और अच्छे से डिप कर दीजिए। उसके बाद इसमें जो एक्स्ट्रा घोल लगा हुआ है उसे आप अच्छे से निकलने दें। उसके बाद इसे गरम-गरम तेल में फ्राई करना है। आप इसे सेलो फ्राई भी कर सकते हैं और चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं छोटा कढ़ाई ली हूँ जिससे कि कम तेल में आराम से ये फ्राई हो जाएगा। तो ऐसे ही डिप करना है और फ्राई करके सारे नाश्ते को अलट पलट करते हुए अच्छा सा कलर आ जाए इस पर तो निकाल लीजिए। ऊपर से एकदम खस्ता लगेगा ये खाने में और अंदर में एकदम सॉफ्ट। आटा तो पहले से ही पका हुआ है, तो बस इस पे कलर आने तक अच्छे से फ्राई कर ले। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। और हमारे तरीके से आप सब्जी बन की रेसिपी चाहते हैं कि मैं सब्जी किस तरीके से बनाती हूँ तो आप हमारे सेकेंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं चैनल का लिंक दे दूँगी, कमेंट बॉक्स में पिन कर दूँगी, तो लिंक पे टच करके आप हमारे सेकेंड चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। उसमें मैं तरह तरह की सब्जी की रेसिपी डालती हूँ, आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। तो देखिए, नाश्ता हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है और इसका कलर देखिए कितना प्यारा है और नाश्ता देखने में कितना ही सुंदर है। तो चलिए फ्रेंड्स, सारे नाश्ते को बना के फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर नाश्ता बनके हमारा तैयार हो गया है। इसे आप किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं, दही के साथ खा सकते हैं, सलाद के साथ खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। बच्चों को टिफ़िन में आप चाहें तो दे सकते हैं। तो सुबह के टाइम में इसे झटपट से फ्राई कर लें जिससे ये गरम-गरम बने और रात में सारे चीज़ करके आप रख लें। तो फ्रेंड्स, अच्छा लगा वीडियो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.